आज हम बनाएँगे लड्डू की रेसिपी। ये लड्डू विंटर स्पेशल लड्डू है। सर्दियों में खास तौर पे इसे खाया जाता है। सर्दियों में अनेक तरह की बीमारियाँ होने लग जाती है, जैसे कि बार-बार इम्यूनिटी का कम होना, सर्दी जुकाम का होना, जोड़ों में हड्डियों में दर्द होने पर हर रोज एक लड्डू का सेवन करिए और अपने आप को पूरी सर्दियों में निरोग रखिए। आई होप आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। यहाँ पे गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाएँगे और इसमें डालेंगे दो चम्मच घी। घर में खाना खाने वाले चम्मच के नाप से मैं इसमें दो चम्मच घी डाल रही हूँ। घी को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। जब घी गर्म हो जाएगा तो हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप गोंद। ये देखिए, वजन में ये 120 ग्राम है। एक ही बार में हम सारा गोंद नहीं भुनेंगे, दो बार में भुनेंगे क्योंकि गोंद भुनने के बाद साइज में बहुत ही डबल हो जाता है। ये देखिए, दो बैच में गोंद को भून लेंगे तो ये अब अच्छे से भुन चुके हैं। इसे निकाल लेते हैं। कढ़ाई में जो घी बचा है उसी में हम बाकी के गोंद भी भून लेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए, बाकी का जो बचा हुआ गोंद है उसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। तुरंत ही ये भुन जाते हैं। भुनने के बाद बहुत ही क्रिस्पी हो जाते हैं। और ये देखिए, अब ये गोंद भी भुन चुके हैं तो इसे भी निकाल लेते हैं। दो बैच में सारे गोंद भुन चुके हैं। अब इसी कढ़ाई में डालेंगे घी। बाकी की चीज़ें भी अभी हम इसमें भुनेंगे। तो यहाँ पे दो चम्मच घी डालेंगे कढ़ाई में और जब घी अच्छे से गर्म हो जाए तो हम इसमें डालेंगे ड्राई फ्रूट्स। यहाँ पे दो चम्मच काजू और दो चम्मच बादाम लिया है। इसे भुनेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए, बहुत ही जल्दी काजू और बादाम भुन जाते हैं। तो यहाँ पे घी में हमने इन्हें भुन लिया है। अब हम इसमें डाल देते हैं आधा कप मखाना। ये फूल मखाना है, इसे भी भून लेंगे। मखाना बहुत जल्दी भुन जाते हैं। तो सभी चीज़ों को हमने भून लिया है। अब हम इन्हें कढ़ाई में से निकाल लेते हैं। ज़्यादा समय नहीं लगता है ड्राई फ्रूट्स को भुनने में।
तो यहाँ पे ये देखिए अच्छे से भुन चुके हैं। अब जो घी कढ़ाई में बचा हुआ है, इसमें डालेंगे खसखस। यहाँ पे तीन चम्मच खसखस डालेंगे और इसे भून लेंगे। काजू बादाम मखाना के साथ खसखस को नहीं भुना है, क्योंकि खसखस बहुत ही छोटे छोटे इसके दाने होते हैं तो ये अच्छे से भुन जाए इसलिए हम इसे अलग से भुन रहे हैं। तो ये देखिए, तुरंत ही खसखस भी भुन चुके हैं। तो यहाँ पे खसखस में ही ऐड कर देंगे दो चम्मच melon seeds, यानी कि खरबूजे के बीज। खरबूजे के बीज बहुत जल्दी भुन जाते हैं, तो आधे मिनट में ही ये भुन जाएँगे। आप इसकी जगह पे तरबूज का बीज भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए, खसखस के साथ ही melon seeds भी अच्छे से भुन चुके हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे नारियल का पाउडर। आप चाहे तो सूखे नारियल को भी कद्दूकस करके ले सकते हैं। तीन चम्मच मैंने इसमें desiccated coconut यानी कि नारियल का पाउडर डाला है और गैस का फ्लेम बंद करके इसे आधे मिनट तक भून लिया है, क्योंकि कढ़ाई गर्म है और ये बहुत जल्दी जलने लग जाते हैं। तुरंत ही भून के सभी चीज़ें तैयार हो गई हैं, तो इन्हें भी निकाल लेते हैं कढ़ाई में से। अब यहाँ पे वापस से सेम कढ़ाई लिया है और इसमें डालेंगे घी। यहाँ पे चार चम्मच घी डालेंगे। घी को अच्छे से गर्म होने देंगे। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में चार चम्मच घी डाला है। घी को अब हम अच्छे से गर्म हो जाने देते हैं, जिससे कि घी पिघल जाएगा। तुरंत ही ये देखिए घी गर्म हो गया है। तो पहले हम इसमें डाल देते हैं किशमिश। दो चम्मच मैंने इसमें किशमिश लिया है। 10 से 15 सेकंड में ही किशमिश भुन जाता है। तो बस ये देखिए तुरंत ही ये किशमिश भुन गया है। बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है इसे भुनने में। और अब हम इसे निकाल लेते हैं। तो ये देखिए किशमिश भुन चुके हैं। तो अब हम इसमें डालते हैं एक चम्मच बेसन। बेसन को दो मिनट तक भून लेते हैं घी में। ये हलवाई वाली सीक्रेट टिप्स है। बेसन भुन जाने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कप गेहूँ का आटा और इसे मिक्स करेंगे। अब हम आटे को चार से पाँच मिनट तक के लिए मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भुनेंगे, जिससे कि आटे का कच्चापन खत्म हो जाएगा और ये अच्छे से भुन जाएगा।
आप इस लड्डू को व्रत के लिए भी बना सकते हैं। तो ऐसे में अगर आप इसे व्रत के लिए बनाएँगे, गेहूँ के आटे की जगह पे आप सिंघाड़े का आटा का इस्तेमाल करेंगे तो ये व्रत के लिए भी बन के तैयार हो जाएगा लड्डू। अब यहाँ पे ये देखिए जैसे जैसे आटा भुनता गया है, इसका कलर चेंज हो गया है, बहुत ही अच्छी खुशबू आने लग रही है। इस समय गैस का फ्लेम लो कर देंगे और आटे में ऐड करेंगे आधा टेबल स्पून सौंठ, यानी कि सूखे अदरक का पाउडर। और साथ ही बिल्कुल एक पिंच के बराबर इसमें मैंने जायफल घिस के डाला है। जायफल बहुत ही गर्म होता है, बिल्कुल चुटकी भर मैंने इसमें जायफल को घिसा है कद्दूकस में। सभी चीज़ों को लो फ्लेम पर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करते हुए एक से डेढ़ मिनट तक इसे भून लेंगे और इसके बाद गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। ये आटा अब अच्छे से भुन के तैयार हो गया है तो इसे अब अलग से बड़े बर्तन में निकाल लेंगे जिसमें हम लड्डू बनाएँगे। और यहाँ पे ये देखिए भुने हुए ड्राई फ्रूट्स को मिक्सी के जार में डाल के इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं ताकि ये अच्छे से एकदम फाइन पाउडर बन जाए। तो यहाँ पे ग्राइंड करने के बाद वापस से उसी परात में यानी कि बड़े बर्तन में डाल लेंगे। और जो खसखस हमने मेलन सीड के साथ मिक्स करके भुना था, उसे भी अब हम मिक्सी के जार में पीस लेते हैं। तो इसे अलग पीसेंगे क्योंकि ये बहुत बारीक होते हैं। तो यहाँ पे वापस से इसी बर्तन में इसे भी डाल देते हैं। और ये जो हमने गोंद भुन के रखा था, ये बहुत ही सॉफ्ट होते, बहुत ही आसानी से टूट जाते हैं। तो मिक्सी के जार में डाल के इसे पीसने की ज़रूरत नहीं है। मैंने ग्लास से ही हल्का हल्का इसे क्रश कर लिया है और इसे भी परात में डाल देते हैं। और जो किशमिश हमने भुना था, उसे छोटे छोटे टुकड़ों में यहाँ पे काट लिया है। अब हम लड्डू को अच्छी बाइंडिंग और अच्छा टेस्ट देने के लिए यहाँ पे गैस पे कढ़ाई चढ़ाएँगे और इसमें डालेंगे गुड़। यहाँ पे मैंने दो तिहाई कप गुड़ लिया है। गुड़ में ऐड कर देंगे घी एक चम्मच और इसे मिक्स करते हुए तब तक भुनेंगे जब तक ये गुड़ की सारी डलियाँ अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। गुड़ पिघलने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। बस इतना पकाएँगे कि गुड़ पिघल जाए और हमें इसे तुरंत ही गैस बंद कर देना है। नहीं तो ये क्या होगा, कड़क हो जाएगा, टाइट हो जाएगा, फिर लड्डू में अच्छी बाइंडिंग नहीं होगी। तो यहाँ पे गुड़ अच्छे से पिघल चुका है तो तुरंत ही हम इसे बड़े बर्तन में, परात में जिसमें हमने सारे मिक्स रखे हैं उसमें डाल के इसे मिक्स कर लेंगे। पहले तो ये बहुत गर्म है तो स्पैचुला से मिक्स करेंगे। अब ये थोड़ा ठंडा हो गया है तो हम इसे हाथ से मिक्स कर सकते हैं। तो स्पैचुला से हटा लेते हैं इसे और हाथ से फटाफट से इसे मिक्स कर लेंगे।
तो यहाँ पे ये देखिए, बहुत ही अच्छे से ये गुड़ मिक्स हो गया है। हमने इस लड्डू को बिना चीनी के बनाया है। बहुत ही बढ़िया स्वादिष्ट बनते हैं गुड़ से बनके ये लड्डू। और गुड़ की तासीर गर्म है तो सर्दियों के लिए ड्राई फ्रूट्स और बाकी सभी चीज़ों से बनी हुई ये लड्डू बहुत ही हेल्दी है। सर्दियों में जोड़ों में दर्द होने लगता है, कमर में दर्द होने लगता है, हड्डियों में भी दर्द होता है और इम्यूनिटी कम होने की वजह से बार-बार सर्दी जुकाम होने लगते हैं। तो ऐसे में ये लड्डू बहुत ही बढ़िया है, हेल्दी है, रामबाण है। पूरे सर्दियों में आप इसे एक बार बना के हर रोज़ एक लड्डू का सेवन करेंगे तो ये आपकी इम्यूनिटी बनाए रखेगा। तो यहाँ पे ये देखिए एक लड्डू बनके तैयार हो गया है। इसी तरह से मैं आपको एक और लड्डू बना के दिखाती हूँ। बहुत ही आसान है इसे बनाना। अगर आपको ये मिक्स बहुत ज़्यादा ड्राई लगता है तो इसमें एक चम्मच घी मिक्स कर लीजिए तो आसानी से ये लड्डू इस तरह से बन जाएंगे। एक एक करके हम यहाँ पे सारे लड्डू बना के तैयार कर लेंगे। ये देखिए बहुत ही बढ़िया स्वादिष्ट सर्दियों में खाई जाने वाली लड्डू बनके तैयार हो गई है। आप भी इसे बनाइए, जब भी आपको कुछ मीठा खाने का भी मन हो तो आप सर्दियों में इस लड्डू को खाइए। और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।